कोरोना के डराते आंकड़े, बात करेंगे कोरोना की। बिहार में कोरोना के नए वेरिएंट Omicron की एंट्री हो चुकी है। जानकारी के अनुसार स्वास्थ्य विभाग ने पटना के एक मरीज में Omicron वेरिएंट की पुष्टि कर दी है। इधर पटना में Omicron के मरीज मिलते ही जिलाधिकारी ने सिविल सर्जन पटना को सर्विलांस टीम का गठन करने का आदेश दे दिया है। जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह की माने तो क्लोज कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग किया जा रहा है और सभी लोगों की जांच कराई जाएगी और अगर किसी से और किसी में पॉजिटिव होने की पुष्टि होती है तो उनका जीनोम सीक्वेंसिंग कराया जाएगा। दरअसल आपको बता दें कि ये जो जीनोम सीक्वेंसिंग है, इसी के जरिए अब ये पुष्टि की जा रही है कि मरीज में Omicron है या नहीं, यानी कि ये जो नया वेरिएंट Omicron है इसकी जांच के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग कराना बेहद जरूरी है। तो राजधानी पटना में भी अब Omicron की एंट्री हो गई है। अब प्रशासन जो है इसको लेकर अलर्ट हो गया है और नए वेरिएंट Omicron की बिहार में एंट्री के बाद अब लोगों को भी सतर्क रहने की जरूरत है। और चलिए एक बड़ी खबर झारखंड से सामने आ रही है। झारखंड में कोरोना का प्रकोप बढ़ गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, झारखंड में कोरोना का प्रकोप बढ़ गया है। 24 घंटे के अंदर 482 संक्रमित मिले हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, देखिए किस तरीके से देश में अब संक्रमितों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। रांची में 246 संक्रमित मिले हैं। आपको बता दें कि रांची में संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर अब 563 हो गई है। तो लगातार झारखंड में कोरोना का प्रकोप बढ़ता नजर आ रहा है और ये एक अकेला राज्य है जहां इतने सारे मरीज एक साथ मिले हैं। तो देखिए धीरे धीरे, और झारखंड की राजधानी रांची है जहां पर देखिए 246 मरीज एक साथ मिले हैं। राजधानी में इस तरीके से एक साथ संक्रमितों का मिलना अब चिंता बढ़ा रहा है और देश की चिंता भी बढ़ रही है। क्या बिहार, क्या झारखंड, हर जगह कोरोना के मामले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। संक्रमितों के आंकड़े में लगातार इजाफा हो रहा है और यहां ये आंकड़े डराते हुए नजर आ रहे हैं। प्रशासन तो अलर्ट है ही, लोगों को अलर्ट होने की जरूरत है। DTV Bharat अपने तमाम दर्शकों से यह अपील करता है कि आप सुरक्षित रहिए, सचेत रहिए और उन तमाम गाइडलाइंस का पालन कीजिए जो सरकार ने जारी किया है, क्योंकि इन बढ़ते आंकड़ों को इसी तरीके से रोका जा सकता है, क्योंकि इन बढ़ते आंकड़ों पर इसी तरीके से नियंत्रण किया जा सकता है। हालांकि अब इन बढ़ते मामलों को लेकर प्रशासन भी पूरी तरीके से अलर्ट हो गया है। राजधानी रांची में भी आंकड़े अब डरा रहे हैं।
और इस खबर पर बातचीत करने के लिए हमारी सहयोगी एकता हमारे साथ लाइव जुड़ गई हैं। एकता, जो आंकड़े हम देख रहे हैं, बात अगर बिहार की करें, झारखंड की करें या देश की करें, अब ये आंकड़े डराते हुए नजर आ रहे हैं। एकता
जी बिल्कुल पूजा, बात कहीं की करें, बिहार हो, झारखंड हो या फिर देश के किसी भी राज्य की करें, सभी जगह आंकड़े जो है काफी डराने वाले आ रहे हैं।
जी।
बिहार में भी उसी तरीके से केसेस बढ़ी है और अभी जैसा कि आपने हमारे दर्शकों को झारखंड की ब्रेकिंग बताई, जहां आपको बता दें कि 482 नए मामले मिले हैं, तो कहीं ना कहीं पूजा ये आंकड़े बहुत ज्यादा डरावने आ रहे हैं।
हम्म हम्म
और आपको बता दें कि मुंबई और दिल्ली को पहले से ही जो है वो हॉटस्पॉट घोषित कर दिया गया है।
हम्म
तो ऐसे में लगातार Omicron के जो मामले हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और अभी ताजा मामला ये है कि बिहार में भी Omicron की एक पेशेंट मिले हैं, जिसको लेकर के बिहार में बोल सकते हैं कि काफी ज्यादा खलबली मच गई है। आपको बता दें पूजा कि वो बिहार से दिल्ली गए थे अपने भाई से मिलने। दरअसल उनके भाई जो है वो विदेश से लौटे थे, उसके बाद उनके RT-PCR test कराई गई थी और आपको बता दें पूजा कि RT-PCR test के बाद जो है उनकी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद जिकोन सीक्वेंसिंग के जरिए उनकी जो Omicron की जांच कराई जा रही है, जिसमें भी उनकी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई थी।
हम्म
उसके बाद कह सकते हैं कि पूरे दिल्ली में हलचल मच गई थी। उसके बाद जब दिल्ली से मिलने के बाद उनके भाई जब पटना आए थे तो उनकी भी RT-PCR test कराई गई थी और उनकी रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई थी।
हम्म
उसके बाद कह सकते हैं पूजा की पूरी जो एरिया है उसको जो है वो हॉटस्पॉट में तब्दील कर दिया गया है और पूरे परिवार को आइसोलेशन में भेज दिया गया है।
एकता, नया साल आ रहा है, एकता, नया साल दस्तक देने वाला है और हम कह सकते हैं कि ये नया साल जो है वो काफी ज्यादा डराने वाला हो गया है। और अब ऐसे में ये बेहद जरूरी है कि जहां एक तरफ प्रशासन अलर्ट है, सरकार अलर्ट है, लोग अलर्ट रहे। नए साल में जश्न को ज्यादा से ज्यादा सीमित करने की जरूरत है एकता, क्योंकि ये आंकड़े अगर बढ़ गए तो फिर परेशानी भी बढ़ जाएगी।
जी पूजा बिल्कुल, और नए साल में लोगों को, जो हमारी जनता है, उन्हें इस बात पर जरूर से ही गौर करना चाहिए कि जिस तरीके से आंकड़े बढ़ रहे हैं, अब हमें कहीं ना कहीं सचेत होने की जरूरत है, वरना कह सकते हैं कि इतिहास जो है फिर से दोहरा सकता है। क्योंकि सभी राज्य, अब कह सकते हैं पूजा कि ऐसे कोई राज्य नहीं है जहां से कोरोना के मामले सामने नहीं आ रहे हैं, चाहे वो देश के कोई भी राज्य हो। ऐसे में राज्य सरकार जो है वो तो सचेत दिख रही है, साथ में केंद्र सरकार भी सचेत दिख रही है। आपको बता दें कि कई सारे जिले में जो है धारा 144 लागू हो गया है। भागलपुर के जिले में धारा 144 लागू है और सभी जिले के डीएम ने जो है सख्त निर्देश दिए हैं, खास करके जो न्यू ईयर आने वाला है उसको लेकर काफी लोग जो है काफी ज्यादा प्लानिंग किए हुए थे कि यहाँ जाएंगे, ये पार्टी करेंगे, लेकिन इसको लेकर सभी डीएम ने सख्त निर्देश दिए हैं। और अधिकतर जिले में जो है धारा लागू कर दिया गया है और जहां तक नाइट कर्फ्यू की बात है वो भी अधिकतर जिलों में लगा दिए गए हैं। और कहीं ना कहीं पूजा, ये कदम उठाना बहुत ही ज्यादा जरूरी था क्योंकि जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं और अभी भारत में एक खबर आई थी जहां Omicron से एक व्यक्ति की मौत भी हो गई है पूजा, तो कहीं ना कहीं ये जो डराने वाले आंकड़े आ रहे हैं, ऐसे में ये जो कदम उठाई जा रही है सरकार के द्वारा वो तो सराहनीय है ही, लेकिन अब जनता की बारी है कि वो भी कहीं ना कहीं सचेत हो जाए।
चलिए एकता, आपको बिल्कुल बिल्कुल एकता, और आपको यहाँ पर रोकना चाहेंगे और दर्शकों को ये भी बता दें कि देश में कोरोना के बढ़ते मामले ने एक बार फिर प्रशासन से लेकर लोगों तक की चिंता बढ़ा दी है और कुछ ही दिनों में कोविड के बढ़े मामले में दुगुनी बढ़ोतरी से देश में तीसरी लहर की आशंका गहरा गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार 30 दिसंबर को पिछले 24 घंटों में देश भर में कोरोना के 13,154 नए मामले दर्ज किए गए थे, जो बुधवार की तुलना में 43% है। वहीं देश के दो प्रमुख शहर मुंबई और दिल्ली में सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमितों के मामले आ रहे हैं। मुंबई दिल्ली एक बार फिर कोरोना का हॉटस्पॉट बन चुका है। और बात अगर पिछले 24 घंटों की करें तो कोरोना संक्रमितों के आंकड़े जो हैं वो अब 3671 हो गए हैं, यानी कि नए मरीज मिले तो दिल्ली में 8 महीने बाद सबसे ज्यादा यानी कि 1313 केस दर्ज किए गए। तो देखिए दिल्ली की जो स्थिति है ये बेहद डरावने वाली है और इन आंकड़ों में लगातार तेजी से इजाफा हो रहा है और दिल्ली के लोगों को सावधानी बरतने की यहां पर जरूरत है। दिल्ली के लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। मुंबई दिल्ली जो है यहां के आंकड़े हैं वो लोगों को डराते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए मुंबई में अब धीरे धीरे जरूरी ये हो गया है कि प्रशासन के साथ साथ लोग भी अलर्ट रहें।